नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब। आप सबका मेरे YouTube channel Mein Aur Meri Duniya में स्वागत है। आज मैं आपके साथ Bread Egg Paratha बनाने जा रही हूँ जो बहुत टेस्टी होता है। उससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकॉन का बटन जरूर क्लिक करें ताकि जो भी मैं वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। इसके लिए मैंने चीज़ ली है, चीज़ स्लाइस लिए हैं, साथ में अंडे लिए हैं, प्याज लिया है, हरी मिर्च ली है और हरा धनिया लिया है, साथ में ब्रेड ली है। और ब्रेड आप चाहें तो आटे की, चाहें तो मैदे की, किसी भी ब्रेड से बना सकते हैं। और अब मैं अंडे जो हैं उनको आप फोड़ रही हूँ। और जो अंडे हैं, अगर आप डाइट पे हैं तो आप येलो भाग को अवॉइड कर सकते हैं, क्योंकि येलो जो भाग होता है, जो येलो पार्ट होता है एग का, उसमें बहुत सारा फैट होता है और बच्चों को खिला रहे हैं तो येलो पार्ट ज़रूर खिलाएं। और इसको थोड़ा सा मिक्स कर लें और फिर हम इसमें डालेंगे प्याज। जो मैंने इसमें एक कटोरी भर के प्याज रखे हैं, यानी आप बारीक ऑमलेट कट कर दिए हैं। आप चाहें तो कम ज़्यादा कर सकते हैं, अगर आपको बहुत ज़्यादा प्याज पसंद है तो ज़्यादा डालें, नहीं तो कम कर दें। और साथ में मैं यहाँ पे हरी मिर्च बारीक कटी हुई डाल रही हूँ, जो कि तीन टीस्पून है। और हरी मिर्च अच्छी लगती है इसलिए। और साथ में हरा धनिया डाल रही हूँ। आप हरा धनिया मर्जी हो उतना ज़्यादा डालें, मैंने थोड़ा कम डाला है। और फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लें। आप चाहें तो इसमें हरे प्याज के पत्तों को बारीक कर काट के भी डाल सकते हैं, वो भी बहुत टेस्टी लगते हैं इस ब्रेड और इस पराठे में। और अब हम इसमें थोड़े मसाले डालेंगे। यहाँ मैंने नमक डाला है, नमक हमेशा आपके स्वाद अनुसार। साथ में एक टीस्पून मैंने लाल मिर्च पाउडर डाला है, क्योंकि हमने यहाँ हरी मिर्च भी तीन टीस्पून डाल रखी है, इसलिए मैंने मिर्च पाउडर कम डाला है, तो ध्यान रखें। तो आप मसाला जो भी है वो अपने हिसाब से डालें। अगर आप मिर्ची तेज खाते हैं तो ज़्यादा डाल दें, और हरी मिर्च अगर बच्चों को खिला रहे हैं तो थोड़ा कम डाल दें। और अब इसमें मैंने थोड़ा सा दूध डाल दिया है, और दूध डाल के भी इसको एक बार अच्छे से फेंटेंगे। तो अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च अगर आपकी तेज़ है तो कम डालें। इसमें आप जो मसाले होते हैं, हरी मिर्च, लाल मिर्च, नमक, वो आप अपने स्वाद अनुसार डालें। और ये इसको मैंने अच्छे से फेंट लिया है और ये देखिए कितना बढ़िया दिख रहा है। और अब हम ब्रेड की तैयारी करते हैं, क्योंकि एग ब्रेड पराठा बना रहे हैं ना, तो ब्रेड तो चाहिए ही। और यहाँ मैंने ब्राउन ब्रेड ली है और उसके हम जो साइड्स हैं उनको हम कट कर देंगे। तो ये इसको कट कर लीजिए। और ये यहाँ पे हमको आठ ब्रेड चाहिए, तो हम आठ ब्रेड ले रहे हैं। तो इसको आठ ब्रेड की आप जो है साइड्स को कट कर लीजिए। और जो ये जो कटिंग जो साइड्स की बचती है ना ब्रेड की, इनको आप फेंके मत। इनका तो एक यूज़ तो ये है कि आप इनको सुखा दें प्लेट पे और या ओवन में डाल के सुखा, थोड़ा सा बेक कर लें, और फिर इसका इसको जो है मिक्सी में इसका ब्रेड क्रम्स बना लें। और अब मैंने यहाँ पे एक मैदा लिया था, मैदे को थोड़ा सा कटोरी में डाल के दो चम्मच मैदे को लेके उसमें मैंने पानी डाल दिया, उसका एक थोड़ा सा घोल बना दिया। ये बेसिकली क्या करना है कि हम इससे ब्रेड को चिपकाएंगे। जो हमने ये चार ब्रेड बनाई है ना, इनको चिपका के और इनको एक बनाएंगे। तो ये जैसे साइड्स में लगा दिए, आप देखिए ऐसे लगा के और इसको इसके ऊपर और ऐसे करके आप इनको लगा दें। तो क्या है, मैदे की सहायता से ये ब्रेड एक दूसरे पे चिपक जाएंगी। अब क्या करें, बेलन लें और बेलन से हल्के हाथों से इसको बेल लें। तो इससे क्या होगा, सारी ब्रेडों के ऊपर जो मैदा जो लगा हुआ है ना, उससे ब्रेडें ऊपर आराम से चिपक जाएंगी। देखिए कितनी बढ़िया चिपक गई। और इसको साइड में रख लें। अब जो है दूसरी ब्रेड ले लें। जैसे मैंने आपको बोला मैं ब्राउन ब्रेड यूज़ कर लेती कर रही थी, तो पर मैंने आपको दिखाने के लिए एक ये मैदे की ब्रेड भी साथ में रख दी है, ताकि आपको ध्यान रहे कि मैदे की ब्रेड से भी बहुत ऐसे ही सेम तरह से बनाना है। और इसको आराम से इसको भी सेम लगा दें, जहाँ से आपको चिपकानी है उधर मैदा अच्छी तरह से लगा दें। और फिर इसको जहाँ मैदा लगाया है उसके ऊपर ब्रेड को दूसरी ब्रेड रख दें। ऐसे दिख रहा है ना आपको, इस तरह से आप कर लें और इसको चिपका के और फिर बेलन की सहायता से एक बार बेल लें। और ये देखिए हमारी दोनों तैयार हो गई हैं। और अब मैं इसके ऊपर ये मैंने एक सॉस बना के रखा था जिसमें टमाटर, हर लाल मिर्ची और लहसुन का लहसुन है, उसको मैंने बना के रखा था, तो वो मैं लगा रही हूँ। आप चाहें तो टमाटर सॉस भी लगा सकते हैं, आप चाहें तो सेजवान चटनी आती है ना, सेजवान सॉस या कुछ भी लगा सकते हैं जो आपके पास सॉसेस सॉस पड़े हों। तो इससे क्या होता है, थोड़ा सा तीखापन आता है, खाने में बहुत अच्छी लगती है। जब आप खाएंगे ऊपर ऑमलेट का, अंडे का स्वाद, अंदर चीज़ का और ये लहसुन का, टमाटर और इसका मिर्ची का स्वाद बहुत टेस्टी लगती है। और अब इसके ऊपर मैंने चीज़ की जो स्लाइसेस हैं वो रख दी हैं। अगर आपके बच्चों को चीज़ बहुत पसंद है तो आप इस समय इसके ऊपर जो है चीज़ स्लाइस की जगह इसको चीज़ जो पिज़्ज़ा चीज़ आती है ना, तो वो खूब सारी डाल दें। और यहाँ पे भी मैं यहाँ पिज़्ज़ा चीज़ लगा रही हूँ थोड़ी सी, ताकि ये थोड़ी सी और चीज़ी चीज़ी हो जाए। तो इसको आप, आप चाहें तो इसमें बटर भी लगा सकते हैं। आप चाहें तो इधर आप जो हरी चटनी होती है, अगर आपके पास हरी चटनी है, पुदीने और धनिए की जो चटनी होती है, अगर वो है तो वो भी लगा सकते हैं, आपकी मर्जी पे है। और अब मैं इसके ऊपर चिली फ्लेक्स डाल चिली फ्लेक्स डाल दिए। अब इसको बंद कर दीजिए। अब इसको मैं एक प्लेट में ले रही हूँ। देखिए बहुत आराम से, देखिए कितने आराम से प्लेट में आ गई। इसको ज़रूरत नहीं है साइड से बंद करने की, चाहें तो मैदे से बंद भी कर सकते हैं, पर ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही ये आराम से हो जाएगी। और अभी मैंने एक फ्राई तवा ले लिया है, नॉन स्टिक तवा, उसमें मैंने अच्छा सा बटर लगा दिया है। और अब ये जो हमारी हमने जो ये ब्रेड रखी थी, इसके ऊपर जो हमने अंडे का घोल बना के रखा था वो मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ। तो आप इसको अच्छी तरह से अंडे के घोल से, इसको अंडे के घोल को पूरी ब्रेड के ऊपर सब जगह अच्छी तरह से इसको पोर कर दें, मतलब डाल दें।
जब ये अच्छे से डाल दें इसको सब जगह से, कोने में, बीच में, सब जगह से इसको अंडे को, अंडे का आपका मर्जी हो जितने डालें, आ, ये मिर्च जैसे डालेंगे तो क्योंकि ब्रेड है तो ब्रेड इसको अंडे का जो घोल है उसको सोख लेगी, इसको एब्जॉर्व कर लेगी। और फिर हम इसको तवे पे रखेंगे। तवे पे देखिए ऑलरेडी मैंने मक्खन लगा रखा है और इसको हाथों की सहायता से उल्टा करके डाल दें। और अब जो बैक साइड है उसमें भी ये घोल डाल दें। तो जैसे ही आप ये एग का घोल इसके ऊपर डालेंगे, मिक्सचर डालेंगे, एग मिक्सचर, तो ये जो ब्रेड है ये इसको सोक कर लेगी। तो आपको जितना मिक्सचर डालना है उतना डाल लें, कोई टेंशन की बात नहीं है। जितना आपको अंडा है, क्योंकि ये बहुत हैवी होते हैं। देखिए आठ ब्रेड है, चीज़ है, अंडा है, बहुत हैवी होते हैं, तो इसलिए ज़्यादा अंडा मत लगाएंगे, नहीं तो बहुत खाया नहीं जाएगा। और अगर आप दो तीन दो जने खा रहे हैं तो भले एग और डाल दें, एग का घोल और डाल दें। वैसे इसी में ही बहुत अच्छी बन जाती है। और ये देखिए हमारा नीचे से सिक चुका है, तो अब इसको ऐसे प्लेट की सहायता से हम उल्टा करके निकाल लेंगे, क्योंकि नीचे से हमारी ब्रेड का जो ऑमलेट है वो ब्रेड का ये एग जो है वो बहुत अच्छा सिक चुका था। तो इसको उल्टा कर दिया है और अब इसको ऐसे सेकेंगे ताकि वहाँ बैक साइड से भी हमारी ये एग जो है बहुत अच्छा सिक जाए। देखिए कितना बढ़िया दिख रहा है और खाने में भी उतना टेस्टी और हैवी बहुत होता है, तो ध्यान रखें अगर ब्रंच कर रहे हैं, यानी कि आप नाश्ता और लंच के एक, एक साथ कर रहे हैं, तब ये वाला खाएं, बहुत हैवी, नहीं तो दो जने खा लें। और ये इसके साथ मैंने इसमें आसपास बटर लगा दिया, थोड़ा बीच में भी बटर लगा रही हूँ। अगर आप डाइट पे हैं तो बटर कम लगाएं, नॉन स्टिक है तो जलेगा तो है नहीं और चिपकेगा है नहीं। और अगर आप डाइट पे नहीं हैं तो खूब अच्छा बटर लगा के खाएँ, बड़ा क्रिस्पी और बहुत स्वादिष्ट बनती है। तो ये मैंने बटर लगा रही हूँ और ये बटर लगा के इसको सेक लें दोनों तरफ से वापस। और ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। और देखिए चीज़ भी मेल्ट हो रही है, तो इसको मैंने एक बार वापस पलट दिया था। ये देखिए चीज़ भी जो है मेल्ट हो गई है। और जैसे मैंने बोला अगर आपके बच्चों के लिए बना रहे हैं और चीज़ या आपको भी बहुत ज़्यादा चीज़ पसंद है तो चीज़ क्यूब्स जो चीज़ स्लाइस रखी है इसकी जगह खूब सारी पिज़्ज़ा ची, पिज़्ज़ा चीज़ या मोज़रेला चीज़ खूब सारी डाल दीजिए, तो बहुत अच्छी, तो अंदर से बहुत ही चीज़ी चीज़ी सा बनेगी ये पराठा। और ये देखिए हमारा पराठा बनके तैयार है, कितना बढ़िया लग रहा है और खाने में भी उतना स्वादिष्ट है जितना दिख रहा है, और बहुत हैवी भी बहुत होता है। तो देखिए अब मैं इसको आपको काट के बता देती हूँ कि ये इसको आप चाहें तो चार टुकड़ों में काटें, चाहें तो आठ टुकड़ों में काटें। ये इसको आराम से पिज़्ज़ा कटर की सहायता से इसको अच्छी तरह से काट के, और देखिए कितने बढ़िया लग रहा है खाने में भी। ऊपर एग का स्वाद, फिर ब्रेड, फिर चीज़, फिर जो हमने चटनी लगाई थी ना लहसुन, लाल मिर्च और टमाटर की, उसका स्वाद तो बहुत ही बेहतरीन लाजवाब लगा। और ये देखिए हमारा Bread Egg Paratha तैयार है।
जल्दी ही मिलती हूँ आपको अपने दूसरे वीडियो में अच्छी सी रेसिपी लेके। जब तक के लिए शब्बा खैर, बाय बाय, राम राम। अपना ध्यान रखिए, धन्यवाद।